दोस्तों, आज की इस video में हम लोग अपने sbi account में नया cheque book apply करना सीखेंगे। वैसे तो यदि आप चाहें तो अपने होम ब्रांच जाके भी वहाँ पे एक छोटा सा फॉर्म मिलता है इस तरीके का, उस फॉर्म को भर के जमा कर देंगे तो आपके bank account का cheque book आपके घर पे बाई पोस्ट आ जाएगा। लेकिन यदि आप होम ब्रांच के ज़रिए cheque book के लिए अप्लाई करते हैं तो इसमें काफ़ी टाइम लगता है, लगभग 15 से 20 दिनों का टाइम लग जाता है। लेकिन यदि आप cheque book के लिए ऑनलाइन अप्लाई करते हैं तो आपका cheque book by post आपके घर तक मात्र सात दिनों के अंदर ही आ जाएगा। तो यदि आपका भी अकाउंट sbi में है और आप एक नया cheque book apply करना चाहते हैं तो इस video को पूरा देखिए। तो इसके लिए सबसे पहले हम अपने मोबाइल के अंदर गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेंगे। उसके बाद उसके सर्च बार में टाइप करेंगे S B I, S B I लिख कर सर्च कर देंगे। तो यहाँ पहले ही नंबर पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का वेबसाइट आ जाएगा, तो इस पर हमें क्लिक कर देना है। थोड़ा सा पेज को ऊपर खिसकाएंगे तो यहाँ पर्सनल बैंकिंग में नीचे में दो ऑप्शन है, लॉगिन और दूसरा है योनो। तो हमें क्या करना है, लॉगिन पे क्लिक करना है। वैसे भी यदि आप internet banking का प्रयोग करते हैं तो आप अपने internet banking में लॉगिन करना तो जानते ही होंगे। यहाँ पर अपने internet banking का यूज़र नेम, पासवर्ड या नीचे में एक कैप्चा है, इस कैप्चा को इस खाली बॉक्स में डाल देना है। यूज़र नेम, पासवर्ड तथा कैप्चा डालने के बाद यहाँ नीचे में लिखा है लॉगिन, लॉगिन पे हम क्लिक कर देंगे। हमारे bank में रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे डाल देना है। ओटीपी डालकर सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं यहाँ पर sbi के internet banking में लॉगिन हो चुका हूँ। यहाँ पर मेरा नाम शो हो रहा है। यहाँ ऊपर के बार में बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जिनमें से एक ऑप्शन है, यहाँ देखिए एक ऑप्शन है रिक्वेस्ट एंड इंक्वायरीज, इस पर हमें क्लिक करना है। थोड़ा सा प्रोसेसिंग चलेगा, उसके बाद पेज में कुछ चेंजिंग होगा, हम पेज को थोड़ा ऊपर खिसकाएंगे। रिक्वेस्ट एंड इंक्वायरी में भी बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जिनमें से यहाँ पे एक ऑप्शन है cheque book सर्विसेज, इसी पे हमें क्लिक करना है। फिर से हम पेज को ऊपर खिसकाएंगे। यहाँ पर भी तीन ऑप्शन मिलते हैं, जिनमें से पहला ऑप्शन है cheque book रिक्वेस्ट, तो हमें इसी पे क्लिक करना है। पेज को थोड़ा ऊपर खिसकाएंगे तो यहाँ पर हमारा bank account नंबर शो हो रहा है। यह अकाउंट टाइप सेविंग अकाउंट, यह ब्रांच का नाम। यदि आपके एक ही सी I F number से एक से ज़्यादा bank account होंगे तो वो सभी bank account यहाँ पे शो हो जाएंगे।
हालांकि मेरा एक ही अकाउंट नंबर है, इसलिए मैं इसी को सिलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे ही आप अकाउंट नंबर को सिलेक्ट करेंगे तो यही अकाउंट नंबर यहाँ पे भी शो हो जाएगा और यहाँ नीचे में हमारे चेकबुक का मैक्सिमम लिमिट शो हो जाएगा। एक बार में हम केवल एक ही चेकबुक मंगा सकते हैं, इसलिए यदि आप डाउन एरो पर भी क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ नहीं होगा। यहाँ पे है नंबर ऑफ चेक लीव्स, यानी जो आप चेकबुक मंगाना चाहते हैं वो कितने पन्नों का होना चाहिए, उसको आप इस डाउन एरो पर क्लिक करके सेलेक्ट कर सकते हैं। तो एक फाइनेंशियल ईयर में 10 पन्नों का चेकबुक फ्री होता है, तो इसके लिए आपको कोई भी पैसा नहीं देना पड़ेगा। यदि आपको 10 पन्नों से ज़्यादा का ज़रूरत है तो आप इनमें से किसी को भी सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि 20, 25, 50। हालांकि मुझे केवल 10 ही पन्ना चाहिए, इसलिए मैं 10 को सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे चेकबुक का टाइप दिया है बियरर चेक, अदर चेक। तो यदि आप अदर में क्लिक करेंगे तो क्लिक नहीं होगा, यानी यहाँ पर आप केवल बियरर चेक ही मंगा सकते हैं। यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन दिया है, आप चाहें तो पढ़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ नीचे लिखा है सबमिट, हम सबमिट पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे आपको पूरा रिव्यू दिखाया जाएगा, जैसे कि अकाउंट नंबर, आपके चेक का maximum limit, branch name, number of chequebook, chequebook कितने पन्नों का है वो यहाँ पर आएगा। या नीचे में है चेकबुक कैटेगरी। यहाँ पर दिया है डिलीवरी एड्रेस, कि जो आप चेकबुक मंगाना चाहते हैं वो कौन से एड्रेस पे। यदि आप रजिस्टर एड्रेस पर क्लिक करेंगे तो आपके बैंक में जो भी रजिस्टर एड्रेस है वो एड्रेस यहाँ पे दिखाई देगा। यदि आपको नया एड्रेस डालना है तो इस न्यू एड्रेस पे आप क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप न्यू एड्रेस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे नया एड्रेस डालने का ऑप्शन आ जाएगा, देख सकते हैं। हालांकि मेरे bank account में जो रजिस्टर एड्रेस है उसी एड्रेस पे मैं अपना चेकबुक मंगाना चाहता हूँ, इसलिए मैं इस पहले वाले को ही सिलेक्ट कर लेता हूँ। आप चाहें तो कोई भी नया एड्रेस डाल सकते हैं। यहाँ पे एक बार आप अपने एड्रेस को कंफर्म कर लीजिएगा कि आपका जो एड्रेस है वो सही है कि नहीं। उसके बाद यहाँ लिखा है I agree, इसमें हम क्लिक करेंगे। यहाँ नीचे लिखा है सबमिट, तो हम सबमिट पे क्लिक कर देंगे। तो हमारे बैंक में रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को इस खाली बॉक्स में डाल देना है। ओटीपी डालने के बाद यहाँ नीचे लिखा है कंफर्म, तो हम कंफर्म पे क्लिक कर देंगे। ओटीपी डालकर जैसे ही हम कंफर्म पे क्लिक करेंगे तो हमारा नया चेकबुक सक्सेसफुली अप्लाई हो जाएगा। यहाँ पर देखिए लिखा है your chequebook will be dispatch at the following address within three working days, यानी हमने जो यहाँ पे एड्रेस दिया है उस एड्रेस पे तीन दिनों के अंदर ही डिस्पैच कर दिया जाएगा। हालांकि तीन दिनों के अंदर डिस्पैच तो किया जाता है, लेकिन चेकबुक को आने में लगभग छः से सात दिन लग जाता है। यह है रेफरेंस नंबर।
तो दोस्तों, इसी तरीके से आप लोग भी घर बैठे-बैठे अपने मोबाइल से ही ऑनलाइन अपने bank account का नया चेकबुक के लिए अप्लाई कर सकते हैं और नया चेकबुक आप जिस भी एड्रेस पर मंगाना चाहते हैं उस एड्रेस पे मंगा सकते हैं। तो ये video कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर video पसंद आया हो तो video को लाइक कर दें। हमारे channel पर पहली बार आए हैं तो channel को subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। तो मिलते हैं इसी प्रकार की एक और ज्ञान वाली video में, तब तक के लिए thank you दोस्तों।